दोस्तों चौराहे से जाने से पहले मिलते हैं अपने छोटे छोटे दोस्तों से। ये है अपना सागर और ये है अपना डीजे। तो इन लोगों से आ, मिले अभी और देख रहा हूँ इन लोगों की हँसी नहीं रुक रही है।
तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे इस नए वीडियो पे। तो आज हम बात करने वाले हैं दोस्तों कि अगर हम लोगों को traffic के चालान से बचना है तो हम लोगों को किन किन बातों का ध्यान रखना पड़ेगा। ये वीडियो दोस्तों मेरे उन सभी ड्राइवर भाइयों को जो ओला और ऊबर ड्राइव करते हैं उनके तो बहुत काम आने ही वाली है। इसके अलावा जो और भी लोग हैं जो अपनी गाड़ी स्वयं चलाते हैं या अपने घर के लिए गाड़ी अपनी चलाते हैं, बाइक हो, कार हो, कुछ भी हो, तो ये वीडियो उनके भी बहुत काम आने वाला है। ठीक है दोस्तों, लेकिन उसके पहले मैं बात करूंगा अपने कल वाले वीडियो पे, जो मैंने कल एक वीडियो डाला हुआ था जिस पे मैंने दिखाया था कि 10 घंटे में आप कितनी अर्निंग कर सकते हैं। तो एक भाई का मेरे पास मैसेज कमेंट में कमेंट आया था, तो ये ये केवल मैं उनके उनके लिए ही बना रहा हूँ। तो उनका कमेंट ये आया था कि ये साढ़े आठ कहाँ बजा है और इस पर प्रॉपर उनको समझ में नहीं आया है। तो ये वीडियो खासकर उनके लिए है अभी जो मैं आपको दिखाने वाला हूँ। ठीक है दोस्तों, अब मैं अब आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। तो ये देखिए दोस्तों, शुरू करते हैं। ये मैंने ओला को ओपन किया। ओपन करने के बाद जो है ये मेरा खुल गया। मैंने अभी डिवाइस बंद कर रखी है और टाइम हो रहा है दस बज दस बज के इक्यावन मिनट। ये मैं जाता हूँ अर्निंग पे और अर्निंग के बाद ये देखिए अर्निंग हिस्ट्री पे मैंने क्लिक किया। अर्निंग हिस्ट्री पे मैंने क्लिक करने के बाद ये देखिए मैंने पंद्रह की डेट को, पंद्रह वाली डेट की अर्निंग पे क्लिक किया मैंने। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, ये है ऊपर पंद्रह दिसंबर की तारीख, जो कि मैंने वीडियो डाला था कल का। टोटल राइडें मेरी कंप्लीट हुई हैं पंद्रह, देख सकते हैं आप लोग। और उसका जो ऑपरेटर बिल है वो है टोटल दो हज़ार चार सौ चार रुपये अट्ठाईस पैसे का। ठीक है दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि आ, मैंने जो है शुरुआत सुबह से जो पहली राइड की थी उसका टाइम जो मैंने बोला था कि मैंने साढ़े दस बजे से स्टार्ट किया हुआ था। तो ये देखिए सबसे पहली राइड जो कि ये खुल गई है सिक्स पॉइंट सेवन किलोमीटर अट्ठारह मिनट। और इसका जो टाइम था पिकअप टाइम वो देख सकते हैं आप लोग दोस्तों, ये रहा दस बज के छत्तीस ए एम। दस बज के छत्तीस मिनट पे मैंने जो है इनको पिक कर लिया था। मतलब कि मेरे पास जो राइड आई थी वो साढ़े दस पे आ चुकी थी और पाँच मिनट मुझे पिकअप लोकेशन पे जाने में लगा था। तो मैंने इनका जो पिक दस बज के छत्तीस मिनट पे मैंने इनको पिक कर लिया है। तो साढ़े दस बजे से मैंने काम शुरू किया था दोस्तों, आप एक बार फिर से देख सकते हैं दस छत्तीस ए एम। और ये मैंने आ, किया और इसके बाद जो है मैंने लास्ट राइड पूरी करी है, जो मैंने दिखाया था आपको कि मैंने ग्यारह घंटे में किया था, वो किया था जाके ये नौ बज के दो मिनट पे।
तो नौ बज के दो मिनट पे मैंने जो है नवाबगंज से उठाया था और इनको मैंने लगभग नौ बज के पच्चीस मिनट पे ड्रॉप कर दिया था क्योंकि ज़्यादा दूर की राइड ये नहीं थी, लगभग तीन किलोमीटर की ही राइड थी। तो इसकी वजह से जो है इस पर ज़्यादा समय नहीं लगा क्योंकि मुझे पहले लेट हो गया था, मैं साढ़े आठ पे वीडियो नहीं बना पाया था क्योंकि आ, मेरे पास राइड आ गई थी जो कि मैंने बताया था कि एक बड़ी राइड आ चुकी है। तो देख सकते हैं दोस्तों आप लोग नौ बज के दो मिनट पे मैंने ये राइड पिक किया और नौ बज के पच्चीस मिनट में मैंने इसको क्लोज़ किया और टोटल अर्निंग मेरी इस वाली राइड को मिलाने के बाद जो है हुई थी लगभग इक्कीस सौ रुपये की। ठीक है दोस्तों, और इस इक्कीस सौ के बाद फिर मैंने दो राइडें और कंप्लीट करी क्योंकि मुझे पंद्रह राइडें टोटल कंप्लीट करनी थी। तो मैंने उसमें दिखाया था कि ग्यारह घंटे में मैंने टोटल तेरह राइडें करी हैं और तेरह राइडों का जो ऑपरेटर था वो अट्ठारह सौ कुछ था और टोटल मिला के लगभग उन्नीस सौ था और इंसेंटिव मिला के मेरा जो टोटल अर्निंग हुई थी ग्यारह घंटे में वो हुई थी लगभग इक्कीस सौ रुपये की। ठीक है दोस्तों, शायद अब आपको समझ में आ गया होगा। मेरे भाई देखिए पंद्रह दिसंबर की डेट है और मैंने स्टार्टिंग में जो पहली राइड करी उसका भी मैंने टाइम आपको दिखाया जो कि दस छत्तीस में मैंने पिक किया था। शायद अब आपका कन्फ्यूज़न दूर हो गया होगा भाई। तो आपको वीडियो देख के समझ में आया होगा कि कल मैंने 11 घंटे में कैसे इक्कीस सौ रुपये का काम किया और टोटल राइडें तो मैंने 15 करी थी। तो बात करते हैं कि अगर हमें अपनी गाड़ियों में चालान होने से बचाना है तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा। तो उसके लिए दोस्तों मुझे जाना पड़ेगा किसी चौराहे पे जहाँ पे रेड लाइट हो, रेड लाइट के अलावा वो बैक कैमरा हो जिससे चालान आजकल बहुत ज़्यादा तेज़ी से के साथ हो रहे हैं, जेब्रा क्रॉसिंग हो, तो वहाँ पे मैं आपको डिटेल्स के साथ सारी चीज़ें समझा पाऊँगा और किसी भी चौराहे से फिर आप निकल सकते हैं और वहाँ पे आपका चालान होने से आप अपने आप जो है बचा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलते हैं इसी के साथ किसी चौराहे पे और चौराहे पे देख के फिर मैं आपको बताता हूँ कि आप कैसे अपना चालान को बचा सकते हैं।
दोस्तों चौराहे से जाने से पहले मिलते हैं अपने छोटे छोटे दोस्तों से। ये है अपना सागर और ये है अपना डीजे। तो इन लोगों से आ, मिले अभी और देख रहा हूँ इन लोगों की हँसी नहीं रुक रही है। ये अपना कांचा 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 कांचा। तो चलते हैं फिर दोस्तों अपने चौराहे पे और बात करते हैं चालान के लिए, ठीक है।
तो दोस्तों देखिए ये है अपना ईदगाह चौराहा और ईदगाह चौराहा पे देखिए कैमरे भी लगे हुए हैं बाकायदा चौराहे पे और इस पे रेड लाइट भी, अभी तो ये येलो है बट है ये जो है रेड लाइट और ग्रीन लाइट वाला चौराहा। तो चलते हैं दोस्तों आगे की तरफ और दिखाते हैं। देखिए ये है दोस्तों रेड सिग्नल जहाँ पे ऊपर दिख रहा होगा आपको और नीचे है देखिए जेब्रा क्रॉसिंग। ये जो जेब्रा क्रॉसिंग आप लोग दोस्तों देख रहे हैं, इस जेब्रा क्रॉसिंग के पीछे ये जो दो अंडरलाइन है, अगर दोस्तों इस अंडरलाइन के ऊपर आपने अपनी गाड़ी खड़ी कर दी और आगे है रेड लाइट तो कंफर्म आपका भाई साहब चालान हो जाएगा। वो देख सकते हैं दोस्तों जहाँ पे ये येलो लाइट जल रही है वहाँ पे भी कैमरे लगे होते हैं, वो ये दिखाता है कि आपने आपकी गाड़ी जो है जेब्रा क्रॉसिंग के ऊपर आ गई है। और ये देख सकते हैं दोस्तों ये जेब्रा क्रॉसिंग और ये है इसके पीछे वाले कैमरे।
ये देख सकते हैं दोस्तों, ये पीछे वाले कैमरे जो पीछे से देखते हैं कि आपकी गाड़ी के आगे रेड लाइट है और आपकी गाड़ी इसके वाइट वाली अंडरलाइन के ऊपर है। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों अभी आप लोगों ने देखा ये रेड सिग्नल वाला चौराहा जहाँ पे अक्सर लोगों के चालान हुआ करते हैं। तो अगर आप इस वाइट वाली अंडरलाइन जो जेब्रा क्रॉसिंग के जस्ट पहले थी इसके ऊपर अगर आप, आप अपनी गाड़ी खड़ी कर लेते हैं तो आपका चालान होना रेड लाइट पे डेफिनेटली कंफर्म है। यहाँ पे चालान आपका हो सकता है। कार का चालान यहाँ पे होता है, पहला चालान 500 का और दूसरा चालान होगा अगर 500 के बाद तो वो होगा सीधे 1500 रुपये का। तो दोस्तों आ, मैंने ये चीज़ आपको इसलिए बताई क्योंकि अभी जस्ट चार से पाँच दिन पहले भी मेरा भी एक चालान ऐसा ही हुआ है। तो मैंने सोचा क्यों ना अपना एक्सपीरियंस मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं, जिससे कि अगर मेरा चालान हुआ तो मेरी चालान के बाद आप लोग अगर मेरी वीडियो देख रहे हैं तो आप लोगों को, आप लोगों में से किसी का भी चालान उस रेड लाइट पे उसकी वजह से ना हो। जबकि मैंने दोस्तों रेड लाइट को क्रॉस नहीं किया था, केवल ज़ेब्रा क्रॉसिंग पे मेरी गाड़ी खड़ी हुई थी, इस वजह से वो चालान मेरा हुआ। ठीक है दोस्तों। तो इसके अलावा भी अगर हम लोग बात करते हैं तो गाड़ी के डॉक्यूमेंट्स की, जो आपको कंप्लीट रखना बेहद ज़रूरी है। अगर आप अपने डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट नहीं रखते हैं तो आपका चालान होना तब भी कंफर्म है। ठीक है। तो सीट बेल्ट लगाना तो कंपलसरी है, ये चीज़ तो आपको पता ही होगी। सीट बेल्ट सीट बेल्ट लगाना, हेलमेट लगाना, अगर अपने बाइक राइडर्स हैं वो बिना हेलमेट के चलेंगे तो उनका चालान हो जाएगा। अगर ये ये चीज़ बाइक के लिए भी है कि अगर बाइक भी ज़ेब्रा क्रॉसिंग के ऊपर खड़ी होगी तो उसका भी चालान हो जाएगा। ये चालान जो है हर किसी का हो सकता है, चाहे वो बाइक हो, चाहे वो टेम्पो, ऑटो, कार, कैब, कोई भी हो, सबका ये ये चालान हो सकता है। तो प्लीज़ दोस्तों आ, मेरी वीडियो अगर आप देख रहे हैं तो कोशिश ये करें, अगर आपको चालान से बचना है कि आप जो है इस वाइट वाली अंडरलाइन के पीछे ही अपनी गाड़ी खड़ी करें, जिससे कि आपका चालान नहीं होगा। आ, हमेशा सीट बेल्ट को लगाएं, सीट बेल्ट पहन के ही हमेशा गाड़ी चलाएं, because अपना जो जीवन है वो बहुमूल्य है, हर जगह पे लिखा होता है, है ना दोस्तों। तो और आ, सबसे बड़ी चीज़ सीट बेल्ट लगाने से अपनी तो सेफ्टी होती होती है, चालान भी नहीं होता है। और बस यही सारी चीज़ें हैं जो दोस्तों आपको हमेशा याद रखनी है, जिससे कि आपका आने वाला चालान, चालान भी एक तरीके का अपना नुकसान ही है दोस्तों, जो अपना नुकसान होने से हमेशा बचाएं, अपने जीवन को बचाएं और चालान आपका कभी नहीं होगा अगर आप मेरी ये चीज़ें केवल मान लेंगे तो। इसी के साथ दोस्तों आज के लिए इतना ही और मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ। तो अगर दोस्तों आपने मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मैं ऐसे ही आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियोस लाता रहूँगा। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं कल एक नई वीडियो पे। तब तक के लिए गुड नाइट, बाय बाय।